जब भी हमारे जहन में नीम का ख्याल आता है तो हम तुरंत ही उसकी कड़वाहट को अज्यूम कर लेते हैं। हालांकि इसका स्वाद भले ही कड़वा होता है, लेकिन ये हमें सेहत से जुड़े कई सारे फायदे भी पहुंचाता है। नीम में मौजूद fibre, potassium, carbohydrate, phosphorus हमारे शरीर के लिए अच्छे माने जाते हैं और इसके सेवन से हम अपनी खांसी, सूजन, थकावट और सफ़ेद दाग जैसी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम नीम से होने वाले कुछ ऐसे ही ज़बरदस्त फायदों की चर्चा करेंगे और साथ ही जानेंगे कि किस तरह नीम सफ़ेद दाग के मरीजों को फ़ायदा पहुंचा सकता है। अगर आप भी vitiligo से जुड़ी किसी भी समस्या से परेशान हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आपने अभी तक हमारे channel leucoderma treatment Karma Ayurveda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए अब बिना समय गंवाए हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर बात की जाए नीम से होने वाले फायदों की, तो नीम का सेवन हमारे खून को साफ करने का काम करता है, साथ ही ये हमारे दांतों के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। अगर आपके शरीर में किसी भी तरह का घाव है तो उस घाव को भरने में भी नीम के पत्तों का इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही इससे कमजोरी, मतली और उल्टी जैसी परेशानियों से भी निजात पाया जा सकता है। इसके अलावा नीम का सेवन हमें सफ़ेद दाग के रोग में भी फायदा पहुंचा सकता है और इसके प्रयोग से सफ़ेद दाग की समस्या को कम किया जा सकता है। अगर आप सफ़ेद दाग के लिए नीम के पत्तों का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आप नीम के पत्तों का एक पेस्ट बना लें और उस पेस्ट को एक महीने तक दाग वाली जगह पर लगाएं। ऐसा करने से आप काफ़ी हद तक अपने दाग को कम कर सकते हैं। इसके साथ ही सफ़ेद दाग में और भी अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आप नीम के फलों का सेवन कर सकते हैं और इसके सेवन से अपनी सफ़ेद दाग की समस्या में राहत पा सकते हैं। तो अगर आप vitiligo यानी कि सफ़ेद दाग की समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो अपने आहार में हरी पत्तेदार सब्जियों को ज़रूर शामिल करें। साथ ही vitiligo के सही ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।